नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटुब चैनल Bound to Education में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के इस नए विडियो में तोस्तों आज का ये विडियो जैसे सी Lab Assistant और जैसे सी PGT के सारी स्टुडेंट्स के लिए बहुत ही चादा मात्कुन होने वाला है आज के इस विडियो में बात करेंगे जैसे सी Lab Assistant का कितना Cut Up गया था और उसी के according जैसे सी PGT का जो रिजल्ट आने वाला है कितना Cut Up वाले स्टुडेंट का सिलेक्शन हो पाएगा आज की इस विडियो को सुरू से अन तक अवे से ही देखने का परियास कीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरू सब्सक्राइब कर दे सामने के बेल का इकन को भी प्रेस करके रख सकते हैं अगर आपने इस विडियो का अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरू लाइक कर दे तब उनको पता चला कि cut-up कितना high गया था ठीक है हलांकि जैसे सी PGT का उतना जादा cut-up तो नहीं जाएगा क्योंकि यहां पर student की संक्या कम थी JSC Lab Assistant में बहुत जादा student भरे थे और यहां पर fight भी जादा था ठीक है तो चले आज के इस वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं JSC Lab Assistant में chemistry का cut-up कितना गया था तो undeserved जो category वाले student थे इनका cut-up गया था 135 प्लस गया था ठीक है और यहां पर question की संक्या की में बात कर रहा हूँ यहां पर number का बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि एक question में आपका दो marks करके था ठीक है जैसे CPGT में भी same था एक question में आपका दो marks था यहां पर undeserved category जो student थे 135 प्लस किया था क्योंकि बहुत सारी student से मैंने बात किया जिनका 134, 133, 130 आया हुआ था undeserved category का उनका selection नहीं हुआ हलांकि बहुत सारे student एसे कहने वाले थे जिनका कम marks आया है उनका भी list में नाम आ गया है तो वो तो exactly पता नहीं है जब उनका selection होगा नाम आयागा तभी उनका पता चलेगा कि कितना marks उनका आया था ठीक है तो उसके बाद BC1 की अगर बात करें BC1 का कि अगर बात करें तो 135 आपका कटप गया था BC2 का STSC के अगर हम लुग बात करें STSC के तो 126 कटप गया था वहीं अगर SC का कटप इससे भी तोड़ा सकम गया था 120 से 124 25 वाले student का भी यहां पर जो selection है वो हो गया था ठीक है उसके बाद EWS के student के अगर बात करें तो BC1 के लग गया था ठीक है तो यह chemistry का था लगबग इतने question अगर आपने correct किये थे तो आपका selection है वो हो गया होगा ठीक है और उसके बाद normalization भी हुआ था अलग-अलग shift के लिए तो वह अलग बात है ठीक है नormalization में भी कुछ-कुछ वहाँ पर आपका difference दीख सकता है उसके बाद देखें दोस्तों physics की अगर बात करें तो under sub category का यहाँ पर cut up गया था 135 उसके बाद दोस्तों यहाँ पर BC1 का अगर बात करें BC1 का cut up 130 गया था BC2 का cut up की अगर बात करें तो यहाँ पर 132 के cut up गया था ST-ST का cut up यहाँ पर 124 गया था और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर EWS category का cut up गया था 130-128 से 130 के student का यहाँ पर जोस्तों selection हो गया था ठीक है उसके बाद बाद बात करें तो यहाँ पर दीके Unreserved category का cut up गया था 130 से लेकर के 133 के student का यहाँ पर जो दोस्तों selection हो गया है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर BC1 का cut up गया था 128 BC2 का यहाँ पर cut up गया था 132 ST-ST का यहाँ पर cut up गया था 110 उसके बाद EWS का cut up यहाँ पर गया था 128 तो इस परकार से cut up जो है biology का था ठीक है और मेरे ख्याल से इतना अगर आपने सही किया होगा चाहे physics हो या फिट biology हो आपका selection हो गया होगा ठीक है किसी-किसी shift में normalization के कारण आपके selection हो सकता है ना हो ठीक है और उसके बाद यहाँ पे जो cut-up है high जाने का बहुत सारा सबसे पहले लेखते हैं बायों का यहां पे cut-up कितना जाएगा ठीक है कि यहां पर लिख देता हूं जेनरल कि यहां पर OBC जहांपर BC1 BC2 का लगबग वही 45 नमबर का तौफात रहता है उसके बाद STSC उसके बाद यहां पर हम लोग बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं लोग बायोलोजी का तो बायोलोजी का आपका जो cut-up जाने वाला है जेनरल में 135 के एराउंड आपका cut-up जाने वाला है उसके बाद OBC का cut-up जाएगा 120 के राउंड जहांपर BC1 BC2 का वही 45 नमबर का आगे पीछे हो सकता है STAC का यहां पर cut-up जाएगा 115 EWS का cut-up भी 120-118 के असपास रहने वाला है इसी के राउंड रहेगा एक-दो मां सीधर उतर हो सकता है जादा यहां पर तौफाद आपको देखने को नहीं मिलेगा उसके बाद में दूसरा नमर बात करते हैं केमस्ट्री का तो जैसे सी PGT में अगर सबसे ज़्यादा cut-up जाने वाला है तो वह जाने वाला है जो है उन्होंने मांक्स लाया है तो आपका वहां पर सेलेक्शन पका है उसके बाद देखे दोस्ते सब्सक्राइब करेब जो आपका जाने वाला है यहां पर समझ करके चलिए 120 के अराम अगर आपका मांक्स आरा है तो सेलेक्शन आपका यहां पर सुनिश्चित कर ले उसके बाद देखे दोस्तो 110 यहां पर OBC का जाने वाला है 105 यहां पर STC का जाने वाला है उसके बाद यहां पर देखे दूच यहां पर अगर बात करें EWS की वहीं 108 110 के करेब जो कटापे वह आपका जाने वाला है फिसिक्स में पर फिर में लग वो सेम रहने वाला है उसके बाद चोथा नुमर पर बात करें English या फिर Hindi जाएगा यहां पर होग दोग नोग डाप एक्सवाट जाएगा यहां पर दीखे 152 के राउंड आपका कटफ वह रहनेवाला है। उसके पर आपका है इंगलीश और हिंदी इंगलीश और हिंदी यह दो नोगलीश से मारा एक्सवाट आपका कुट्प्न करते हैं और इसमें आपका 100K आएगा और इसमें आपका देखे वही 108K आएओं 110K आपका आपका जो कटफ है वो रने वाला है इंग्लिस और हिंदी में यह आपका कटफ जाने वाला है उसके बाद आम लोग बचता है देखे दोस्तों संस्क्रीट, कॉमर्स, ठीक है, कॉमर्स कर जान लेते हैं, कॉमर्स का देखे दोस्तों आपका कटप जाएगा, इस बहुत कम स्कूडेंट थे, 110 के राउंड यहां पर कटप जाएगा, 100 के राउंड, यहां पर 95 आसपास कटप जाने वाला है, उसके बाद देखे दोस्तों यहां पर 98, 100 के राउंड, यहां पर AWS का कटप जाने वाला है, कॉमर्स में, बचता है यहां पर संस्क्रीट का, संस्क्रीट का बहुत कम स्टूडेंट थे, तो यहां पर आगर आपने 100 एटेंट कर लिया है, तो समझ करके जले ह कि आपका सेलिशन पका है, बहुत कम स्टूडेंट थे, यहां पर समझ करके 95, 98 तक जाएगा, स्टेसी का 90 के राउंड, अगर अगर अपने साइट यहां तो आ जाएगा, इधर भी देखे, 95, कटप आपका जाने वाला है, तो लगबग यही मैं सर्जेक्ट था, जिसके अगर आपने इतना कोशन करेक्ट किया है, तो आपका सेलेक्शन पका है, तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, आज की इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे ज़रू सब with them.